गुरुवार को भारत में ही नहीं अमेरिका में भी कुछ आंकड़े जारी हुए इकोनॉमी को लेकर और इन आंकड़ों का असर दुनिया भर के बाजारों पर दिखा। दिसंबर के दौरान अमेरिका में रिटेल महंगाई यानी वहां की खुदरा महंगाई छः दशमलव पाँच फीसद पर आ गई। रिटेल महंगाई में कमी की वजह से भविष्य में अमेरिकी सेंट्रल बैंक की तरफ से ब्याज दरों में बढ़ोतरी की जो रफ्तार है वो घटने की उम्मीद है। इसी संभावना की वजह से अमेरिकी डॉलर में नरमी आई, जिस वजह से कमोडिटी बाजार में सोने और कच्चे तेल की कीमतों में उछाल देखा गया। गुरुवार को ही अमेरिका में दिसंबर के जॉबलेस क्लेम के आंकड़े भी जारी हुए और दिसंबर के दौरान बेरोजगारी भत्ते के लिए आए कुल आवेदन दो लाख पाँच हजार थे। आशंका ये थी, संभावना ये थी दो लाख पंद्रह हजार लोग इस भत्ते के लिए आवेदन करेंगे। सर, ताज़ा आंकड़े अमेरिकी अर्थव्यवस्था की कैसी तस्वीर दिखा रहे हैं?
दो तीन अलग अलग बिंदु इन आंकड़ों से निकलते हैं। दो बड़े आंकड़े थे, एक एक दिन पहले आया और एक कल आया। भारत और अमेरिका में महंगाई के आंकड़े एक साथ आए। लंबे समय के बाद मासिक आधार पर अमेरिका की महंगाई दर में कमी आई। हालांकि जीरोम पावल आरबीआई गवर्नर को उम्मीद थी, वो स्पष्ट रूप से कह चुके थे कि इसे महंगाई में कमी नहीं माना जाएगा क्योंकि महंगाई दर अभी छः फीसदी से ऊपर है और दो फीसदी का लक्ष्य है अमेरिका में महंगाई दर को नीचे लाने का। पर <clears throat> बाजार की इसकी प्रतिक्रिया स्वाभाविक थी। बाजार की प्रतिक्रिया ये थी कि डॉलर नौ महीने के न्यूनतम स्तर पर यूरो के मुकाबले पहुंच गया और जैसे ही डॉलर की कीमतों में गिरावट आई, हमने दुनिया की मुद्राओं में बढ़ोतरी देखी और कमोडिटीज़ की कीमतों में बढ़ोतरी देखी। और यही वो शुभम वही चैलेंज है कि अभी मैं चेक कर रहा हूं कि डॉलर में नौ महीने की गिरावट के बाद कच्चा तेल फिर पचासी के आसपास खड़ा पहुंचने पहुंचने की कोशिश कर रहा है, तिरासी चौरासी के आसपास पहुंच चुका है। तो अगर डॉलर में गिरावट से कमोडिटीज़ की कीमतों में फिर बढ़ोतरी होती है तो ये, ये इन्फ्लेशन का साइकिल एक बार फिर लौटेगा और इसलिए दुनिया के केंद्रीय बैंकर इस बात को लेकर मुतमईन है कि महंगाई से लड़ाई को अभी लंबे समय तक जारी रखना होगा। लेकिन हाँ, इसका कुछ फ़ायदा ज़रूर बाजारों में निवेशकों को मिला है क्योंकि उनको लग रहा है कि चीज़ें धीमे धीमे तो सही लेकिन पटरी पर आ रही हैं। महंगाई में अब बढ़त तो नहीं हो रही है, अगर गिरावट बहुत तेज नहीं आ रही है, महंगाई स्थिर हो रही है। और स्थिरता धीमे धीमे इस बात की तरफ इशारा करेगी कि बैंक आने वाले एक दो महीनों में अपनी एग्जिट के कार्यक्रमों को फाइनलाइज करना शुरू करेंगे कि वो कब इस ब्याज दरों में बढ़ोतरी की जो मौजूदा भूमिका है इससे बाहर निकलकर अर्थव्यवस्था को दोबारा सस्ते कर्ज की खुराक देना शुरू करेंगे।